रेतीले धोरों की नगरी बाड़ मेर में इन दिनों महलाओं की शामत आय हुई है यहां रोजाना ऐसे किस्ते सामने आ रहे हैं जो लोगों में कही न कहीं देह्शत बढ़ाने का काम कर रहे हैं लोगों के माने तो कोई अद्रिश्य शक्ती है जो महिलाओं के बाल काट कर कहीं गायब हो जाती है तो कोई इसे देविय प्रकोप मान रहा है और कोई इसे असुरी शक्ती कह रहा है वहीं विज्ञान के अगर बात करे तो दुनिया भले ही इसे अंध विश्वास कहे लेकिन बड़ा सवाल यही है कि ये सब क्या हो रहा है और आखिर कौन कर रहा है देखे रिपोर्ट पुलिस मान रही अफवा तो डॉक्टर ले रहे तंत्र मंत्र का सहरा बड़ा सवाल कौन खोलेगा अद्रिश्य ताकत का रहस्य कैसे मिलेगी बाड मेर के लोगों को इस डर से निजात इन दिनों बाड मेर परेशान है वहां रहने वाले लोगों को अंजान साय ने खौफ जदा कर रखा है सुभ से राद तक एक ही चर्चा है किस गाउ में और किस शहर में किस इलाके में महिलाओं के साथ बाल कटने की डरावनी घटना घटी इतना ही नहीं कहीं शरीर पर त्रिशूल की आकरिती बनने की सूचना सामने आई तो कुछ जगहों से हाथों के लाल रंग से सननने की जानकारी एक दूसरे से लोग मिलने पर और फोन पर एक ही बात को बार बार पूछते हैं कि अभी तक तुम बचे हुए हो या तुम्हारे साथ भी ऐसा कुछ हो गया है आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले इस तरह की घटना पहली बार महाबार गाउं से सामने आई थी इसके बाद पूरे बार मेर जिले में अद्रिश ताकत ने दहशत फैला दी थी एक के बाद एक करके लगातार ऐसी सूचनाई सामने आई जिसने लोगों के दिलों में खौफ पैदा कर दिया हलाकि पुलिस इसे अफवा अशिक्षित और कमजोर दिल की महिलाओं की नकारात्मक मानसिक्ता को जिम्मेदार ठहरा रही है पुलिस अधिकारी ने बताया कि लोगों को ऐसी अफवा से बचना चाहिए विज्ञान पर भरोसा करने वालों की बात माने तो ये किसी की शरारत है वही ग्रामीनों ने बताया कि वे ऐसी घटनाओं से आहत हैं आहत किसकी है और कौन ऐसा कर रहा है ये जाच का मुद्दा है लेकिन बाडमेर के लोग इस मुसीबत से बचने के लिए घर के आगे नारियल चड़ा रहे हैं अपने अरादिल से इस मुसीबत से दूर रखने के लिए हर तंत्र मंत्र का सहारा ले रहे हैं बाड मेर के जिला अस्पताल में इसी तरह की घटना की शिकार हुई बालेरा गाउं की महिला वो आई तो उसने और उसके परिजनों ने क्या कुछ कहा आईए आपको सुनाते हैं अब इसे अंद्विश्वास कहें या लोगों का डर बीते कुछ दिनों से बाड मेर में जो कुछ चल रहा है उसने कई गंभीर सवाल खड़े कर दिये हैं जिनके जवाब आने अभी बाकी हैं चमतकार को नमसकार करने वाले हमारे देश में ऐसी कई घटनाएं भी हुई हैं जिन पर लोगों को विश्वास करना पड़ा ऐसे में बाड मेर में दहशत का ये माहौल कब और कैसे दूर होगा इस पर सब की नजर है ब्यूरो रिपोर्ट पत्रिका टीवी बाड मेर